अब next topic है बच्छो, applications of TIR, total internal reflection की कुछ applications है, जिस पे आपको question आसे है, तो सबसे पहले application दिखते है, when a point source is placed at depth h, in the denser medium, यहां पे एक source है बच्छो, जो कहां पे पढ़ा है, कितनी depth पे पढ़ा है, उपर से यहां तक कि depth कितनी है, h, तो पानी पे बीच में पढ़ा, आप बाहर से देखते हैं, तो कहते हैं, the locus of point where race strikes at critical angle is circle, called circle of illuminance, अब जहां समनना, इसका मतलब क्या, देखो, जब आप बाहर से देखोगे ना, इस object को, तो कहते हैं, आप इस object को, एक circle में ही देख पाऊगे, बस, पानी में एक circle होगा, जिसके बीच में से आप इसको देख सकते हो, बाकी पानी जो होगा, circle के बाहर वाला जो पानी होगा ना, surface की बात कर रहो, surface से आपने जब इसको देखना है के तो आप इसको एक circle में ही देख सकोगे, कि इतने इतने circle में ही वो object दिखेगा, बाकी पानी में नहीं दिखेगा, अब ऐसा क्यों होता है, उस circle को नाम क्या द यहां पे ऐःंगल ओफ इंस डॉपल हो गया तो क्या है यहां से लाइफ पागे जाएगी आखँ तक यहां पर किया आखो तक जाएगी लैट नहीं जाएगी क्योंकि यहां से तो एंगल कितना हो जाएगा रेफ्रेक्शिन एंगल 90 अब जब लाइट इस से ज्यादा एंगल पर गिरेगी तो क्या लाइट बाहर निकलेगी आखो महीं नहीं वो कहा आ जाएगी अंदर तो सिरफ क सर्कल के बीच में से जो रेज निकलेगी वो तो बाहर चले जाएगी जो हमारी आखो तक आएगी पर जो सर्कल के बाहर से जाने लगी है उनका एंगल ऑफ इंसिडेंस प्रिटिकल एंगल से बड़ा या उसकी वल आ जाएगा जिसके कारण रेज दूसरे मीडियम में जाए भी और हमारे आखों तक पहुंचेगी तो हमारे जो रेज पहुंच रिये वो सिरह सर्कल में से निकल रहेगे और उस सेर्कल के ऊपर एक सर्कलפ επर का क्याप कर दो ढगो तो आपको ओबजेक्ट दिखेगा इंगी कि यह अग्जेक्ट पढ़ा है वह आपको दिखेना तो बताओ उसके उपर कितना cover करें उसे, कौँसी shape का cover करें तो पहले तो यह पता लगए है कि circle shape में ही light बाहर दिखेगी हमें, दिखेगी नहीं मतवर मतब सर्कल में इसे ही light निखलेगी बाहर और अगर आप चाहते हूं क आपको अब्जेक्ट ना दिखे तो आपको वो रोग नहीं पड़ेगी जिसके करन आप उपर क्या रद्दोगे तो उस सर्कल का रेडियस कितना होगा वह कैल्पूलेट करना तो यहां पर देखो यह सर्कल का रेडियस कितना है आर लाइट जब निगल रही है तो नीचे से तो अब जहां से देखो आर का यह रिलेशन है एक बाइग वान माइनस ब्यू स्क्वार का रूट अब यह रिलेशन आया कैसे वह देखते हैं तो उसके लिए देखो सबसे बहुत जहां से देखने इस चीज़ को यहां पर देखो यह जो लाइट थी यह किस एंगल पर किने बावाग्ण निकले की और किस जो लाइन गिर्रु है वो बाहर नहीं देखेंगा दिनका एंगल क्रिटिकल एंगल से बढ़ें अब यह वाला है अब यह अकर यहाँ एगर यह टी यह भी एंगल कितना होगा critical एंगल क्योंकि यह alternating pair बना रहे हैं बना रहे हैं अब उसके बाद आपको निकालना है इस त्रेंगल में यह एंगल कितना हो गया 90 तो इस ट्रेंगल में यहां दो एंगल है तो यह बन गया बेस यह बन गया प्रट्वेंडी गुलर और यह बन गया मैंने साइन इसलिए लिया क्योंकि मेरे पास critical एंगल भी नहीं था मुझे वो भी दायब करना है और मुझे पता है कि इसलिए मैंने यहां साइन देखो प्रेंगल में साइन होएगा प्रपेंडिकूलर अपॉन हाइपो निगाल देंगे कैसे अंडरूट आफ प्रपेंडिकूलर का स्क्वेर प्लस बेस का स्क्वेर चीज़ अब साइन आईसी की जगह क्या आजाएगा वन बाय मुझे इधर आगया बच्चो आर बाय अंडरूट आर स्क्वेर प्लस एच स्क्वेर हमें किसकी वेट्व चाहिए आर क्या करोगे अब यह अंडरूट वाली टाम उपर ले गए और इधर मूझे अब आपने अंडरूट गा अंडिया मुझे स्क्वेर आर स्क्वेर एच स्क्वेर इस एक्वेर आर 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 स्क्वेर आर स्क्वेर इस एक्वेर अंडरूट मूझे स्क्वेर माइनस वान तो यह फॉ यह होगा आपना यह फॉर्मले में थोटी सी कड़ पर ज्यास से देखना है एक बाय अंडर रूट म्यू स्क्वेर माइनस वाइस इसी अप्लिकेशन पर बेस्ट एक नुमेरिकल देखिए तो वही बोला जाएं यहाँ पर आपके पास एक लिक्वेर अगेते तो इसके जो बैसल में लिक्वेर है लिक्वेर का जो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स है वो कितना दी है आपको 5 by 3 और इसके बॉटम पर पढ़ा एक सोर्स ओफ लाइट की वाइट गिरन कि प्रिफित पर सब्सक्राइब कर एक टिरन की वर्प इसको किरेंट री कॉपर से लिए आपके दिस्क ओ रेजिए फान सेंटीमिटर फ्लोटिंग ओन दा सर्फेस तो एक डिस्क इसके उपर फ्लोट कर रहे हैं इसके ऊपर ऐसे डिस्क इन बना दिया और डिस्क का जो सेंटर है वो बिलकुल किसके पास है सोर्स के सेंटर यूजलान वे और हमें बोल ढले कि का को जूरेडियस है ब्सक और संटिम्ट गर देलीकोई फчив up डवकश इसजो डरेंड यॉड ढोट थू आप लिख्वें अधिया कम करना शुरू करती है ठीक है यह वट इसा मैक्सिमम हाइट फॉफ लिक्वेड फॉर विच सर्फिस कैनाट भी सीन एड और तो कहते बताओ कितनी लिक्वेड की हाइट तो कंटेंगर में कि आपको वो सोर्स लिखे ही ना तो यह वही क्वेश्चन ह बच्छोब आपको मैंने क्या बुला जब आप पानी के उपर से किसी सोर्श को देखो गे तो उसकी जो लाइट अब किस में से निकल नहीं है circle में निकल भी बोलब circle of illuminance पड़ाए circle में से दिखेगी उपर क्या तैर रही एक वो डिस्क से बढ़ा था तो लाइट इदर से और इदर से बाहर निकल रही जाए अगर वो कह रहा है कि आपको दिखना बंद हो जाए तो आपको इस सर्कल का क्षोटा करना पड़ेगва और किसका इकफल करना पड़ेगा जितना किसका डिस्क की आपका सfficiggle of illuminance ओ द्गिण हो जाए सेम हो जाए सेम उसकोपर आ जाए सक्टbst packed की उपर आजाए और आपको दिखना क्या हो जाए बंद हो जाए इसका मतलब we want कि disk का radius और हमारे circle illuminance circle का radius क्या हो जाए same हो जाए उसके लिए पानी की height करनी पड़ेगी कम करनी पड़ेगी क्योंकि अभी हमने एक formula derive किया था क्या था वो formula r is equal to h by under root mu square minus 1 r h के directly proportional है पहले height जादा होगी तो radius बड़ा होगा disk से भी बड़ा radius है illuminance circle का तो हमें दिख रही थी light पर अगर आप दिखाना ली चाते light को तो आपके circle of illuminance का radius किसके equal होना चाहिए disk के radius के equal होना चाहिए जिसके कारण height को क्या होना पड़ेगा कम तो कि radius कम करना और वही height पूचिए तो क्या अगर दो कि बड़ेगा इसको एक तरफ कर तो यह एक तरफ हो गया आर की जगा आर की वेंडू किसके equal करना है disk के radius के equal 1 cm मतलब 0.01 mu square कौन है पानी है पानी का refractive index is what 1.33 तो यहाँ पे 1.33 का square minus 1 बख की काम आप पे है solve करो और अब से निकार दोर IIT की problem है देख लो आज कल CBSC वी डाल दो मतलब कितर है 1.33 में लिखना 1.33 में लिखना अब देख 5.66 होता है पानी होता है 1.33 नहीं होता भी कितरा होता है 5.33 होता है 1.66 होता है thank you यह पानी नहीं दिया हो और हमें रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दिया है यह बोलो पानी नहीं दिया हमें लिक्विड दिया है और उसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दिया है इसलिए 1.33 नहीं लेना 5 by 3 का स्क्वेर लेना है फिर तो इसी हो जाएगी कैपुलेशन 0.01 अंडर रूट 5 का स्क्वेर by 3 का स्क्वेर स्क्वेर माइनस 1 0.01 अंडर रूट 5 स्क्वेर माइनस 3 स्क्वेर by 3 स्क्वेर यह क्या बन जाता है उपर 4 by 3 आ जाए गई आ जाए गया ना 25 माइनस 9 16 16 का अंडर रूट 4 तीचे 9 का 3 का स्क्वेर को ऐसी बाहर आ जाएगा अब इसको आगे स्क्राइब कर देना अवन स्क्राइब तो रिफ्रेक्टिव इंडेग्स 5 by 3 था 1.33 नहीं था पानी होता दो 1.3 तो next question is the refractive index of water is 4 by 3 अब पानी है question में 1.33 मतलब 4 by 3 obtain the value of semi-vertical angle of cone within which the entire outside view would be confined for a fish underwater तो आपके पास यहां पर मश्ली जलगी रानी जीवन उसका पानी तो यह जब बाहर देखेगी मश्ली यह फिश्ट जब बाहर देखेगी तो वही सेम बच्चो इसका जो विजन होगा वह कौन सी शेप में आएगा अंदर तो कौन बनता है ना बाहर सरकल बनता है तो यह ऐसे conical shape में इसको दिखेगा ऐसे ठीक है फिर आपको वह फिगर बस याद आ जानी जाएगे यहां पे लास्ट पे जो वह लोगा बनती उसको बोलते हैं संभी वर्टिकल एंगल तो यहीं निकाल के देना है और रिफ्रेक्टिव इंडेक्स गेवाना है तो कैसे निकलेगए सिंपत्थ टिटिकल एंगल बता है तो मिउज एक्वल टू बाइस साइन आई सी कितना आ गया 1 by mu k which is 1 by 4 by 3 which is 3 by 4 कितना आ गया 0.75 अब पानी का क्रिटिकल एंगल विज रिस्पेक्ट टू एर आपको याद होना चाहिए क्योंकि कई बार कितना बोला था मैंने नियर अबाउड कितना होता है 49 तो सेमी वर्टिकल एंगल is 49 डिगरी अब सुनो मेरी बात कई बार यह पैसे आता है मैक्सिमम रेंज ओफ एंगल कि फॉर्टा फिश तो सीन आउटसाइड कि भी कितना एंगल वो देख सकती है वहां तो कितना एंगल वो देख सकती है तो मैक्सिमम रेंज जो है वो डबल होगी ना इधर भी देख सकती है तो टू इंटो फॉर्टी नाइन कितना आ गया नाइंटी एट डिगरी क्लियर यह चीज तो यह भी कई बार क्वेशन आसे तो यह ना हो कि आपको सेमी वर्टिकल कराया वही अंसर अगर रेंज पूछ इसमें सिगनल जाते हैं वाइफरी की केबल्स ओगई यह आपकी जो डिश लगती है टेल्विजिन में केबल्स लगती उनकी वाइट तो वाक उसमें होता कि है सिगनल एक जगह से कहा जाता है दूसी जगह में ट्रेवल करता है उसके अंदर तो हम चाहते हैं कि जो सिगनल है थे अरश यह अँदर पूर में निकलता है अगर निकल यह इ propio सिगनल नहीं आएगा वीक सिगनला जो हम चाहते हैं कि जो सिगनल एक तरफ से ट्रेवल कर रहा है वे को दूसी तरफ जो पूरा का पूरा पोदाखे तो उसके लिए पॉसिमिलेटि गए आप ये आफिर हो बहुत और एक होती है कि अधर करेंडिक से जाधा और का मीडियुम टी आई आर के लिए क्या चाहिए डेंसर बाहर का मीडियुम क्या चाहिए अब होता गया जब लाइट मालो यहां पर लाइट इसी फित अगल पर गई पहले तो एर से जारी ना अंतर पहले तो टी आ रोगा यहां गई उपार टक रही अब बाहर नहीं जानी चाहिए तो यहां पर जो एंगल अब लाइट गया जाता है कि लाइट जब भी टकराएगी सर्फेस को उसका एंगल और क्रिटिकल अंगल याईग्ल बढाएग भाण से बढ़ा हो तो एक भी एक पर गूंच होग तुनिज वेक पहले of TIR application of TIR तो यही लिखा हुआ है जाना detail में मुछ नहीं आना यह formula बस याद करें competitive में बहुत कामा आते हैं क्या है यह formula कि अगर कहते हैं कि ray incident at the core at an angle less than theta A it will suffer multiple total internal reflection तो यह theta A की बच्चों अगर value इस angle से छोटी हुई ठीक है अगर यहाँ पे जो light गिर रही है उसकी value theta A से छोटी हुई तो अंदर क्या होएगा TIR तो मतलब बाहर से signal कितने पे भेज रहे हो यह भी depend करता है अगर यह बाहर का signal आपका इस theta से बढ़ा हुआ तो TIR नहीं होगा तो यह as such formula याद करना है कि वो angle जिससे छोटे पे light को भेजना है कि अंदर आपका TIR चलता रहे उसको निकालने का यह formula है under root mu1 square minus mu2 square by mu naught mu naught क्या है बाहर का medium mu1 core का medium mu2 क्या है blending का medium तो यह line जरूर mention करते न कि if the ray incident at core add an angle less than theta less than bird more than यह less than होना चाहिए इस angle theta यह से छोटा होगा toe under TIR होगी नितो अंदर TIR नहीं होगी और कितना वो angle आपको यही आता है maximum value of theta for which TIR occurs in optical fiber उसको निकालने करें derivation आपने करने नहीं क्योंकि यह formula basically competitive का है boards में निकाल कुछ है आप लोगों ने बहुत बार यह observe कि होगा especially summers में जब आप रोल पे जाते हो तो आपको काफी दूर जो है ऐसे लगेगा कि पानी बढ़ा हो अगर observe किया हो कभी आपने ठीक है तो पानी है बट एक्चल में होता रही है या जादा तर क्या होतार डेजर्ट में ऐसा लगता है कि वहाँ आगे पानी है जैसे आपने टीवी में देखा होगा है ऐसे होता है काटून में होता था उसको लगता होता था कि वहाँ पे पानी है पर जाता है पानी नहीं होता तो ऐसा ये एक डेलूजिन है बेसिकली ये ब्रह्म है आप तो ऐसा पेर होता है रियल में पर एक्ट्व में पानी होता नहीं पर ऐसा होता तभी है बच्छो जब उस जगह के पास ना कोई बहुत बड़ा अब्जेक्ट पड़ा लाइक स्पेशली ट्रीज पड़े ट्रीज जब लगें वहाँ ऑने देक्शाव का पासव में पर पर एक पैड़ूर होता वहाँ पर से लाइत अ तो जब लाइट ऊपर से नीचे की तरफ आरी है तो जब बहुत जादा गर्मी होती तो सर्फिस के नीचे वाली एयर गरम हो जाती है और ठंडी एयर कहां पहुंचाती है उपर और cold-air इंपर वाला तो होता क्या है जैसे जैसे लाइट उपर से नीचे की तरफ आ रही है तो देखो बहुत साली लेयर्स बन दी है ऐसे हर लेयर उपर वाली लेयर के नीचे वाली एल है नुट है न की तो अब यहां पर इंसिडएन लोगा यह आECso एन एंकल यह पहले से जेड़न एंकल से अपनी एंगल गया हो गया बड़ा हो गयैं तो incident angle बढ़ गया अब फिर कहां से कहां जा रही है अब यह dancer है यह नीचे वाला उसके comparison में क्या है तो light दुबारा से dancer से radar जा रही है तो अब जब light यहां जाके टकराएगी तो यहां इसका incident angle पहले से भी क्या हो जाएगा बड़ा होता जाएगा मतलब जब light उपर से का नीचे की तरफ रही है तो उपढ़ ऑने नीचे डेंसर यूझा ऐसे करते करते हर लाइट का इंसिदेटंग डूसरे मेडियम से क्या हो रहा है बढ़ा हो जाएंग गर्लेस पर घंठ करते हो तो यहு신 향 मेंग करते करते एक time पे आके यहाँ पे light का जो incident एंगल है वो critical angle से क्या हो गया बढ़ा हो गया जिसके कारण light क्या हो गई reflect होगी जब यह light reflect हुई हमारी eyes में बढ़ी तो हमारी eyes ने तो brain को यही signal दे रहा है कि image कहां बन रही है यहां बन दे अब क्योंकि सारी रेस यहां नहीं पहुंची सारी रेस का एंगल तो नहीं होगा कुछ तो अभी भी क्या होगी critical angle से चोटी होगी तो कुछी रेस हमारी eyes तक पहुंच रही है तो वो इस ट्री की blurry image यहां बना देगा एक ब्लरी इमेज ठीक है और आपको यह पता है कि temperature है atmosphere की layers move कर रही है तो वो जो blurry image है को कि medium move कर रहा है तो ब्लरी image भी क्या कर रही है ऐसे ऐसे move कर रही है और आपके brain को यही signal मिल रहा है कि महां पर क्या कर रहा है पानी जो है वो क्या कर रहा है इस अब्जेक्ट की blurry image तो रोड पे ऐसे ही होता है रोड के आसपास trees लगे होते हैं वो trees की blurry image आपको road पे दिखाई देते हैं और आपका brain उसको पानी समझ लेता है क्योंकि वो ऐसे ऐसे हिल नहीं है clear this is so this is all about miraj event आपको paper में आएगा नहीं आपको इतना नहीं चमकता होता है डाइमेंड को कौन चमकता है तराशने वाला डाइमेंड को करता है तो यहां पर डाइमेंड की जो ब्रिलियेंस तरह की जाती है डाइमेंड को देखा होगा अगर आपने तो की कटिंग इस तरह होती है बड़ा शाफ शाफ होते हैं उसके उसको कट इस तरह किया जाता है कि जब लाइट उसमें देखो एक बार लाइट एंटर कर गी लाइट एंटर तो तो रेडर से डेंसर में तो लाइट चले जाएगी पर जब डाइमेंड से लाइट ने बाहर निकलना है जब डाइमेंड से लाइट ने एयर में जाना है तो जब वो डाइमेंड की सर्फेस पे जाके टकराएगी ऐसे तो इसको इस तरह कट किया हुए है कि जो इंसिडेंट एंगल आएगा वो critical angle से बढ़ाई हो जाएगा हर बाद जिसके कारण जो light है वो diamond के अंदर से बाहर ही निकल पाती diamond के अंदर ही trap हो जाती है क्योंकि diamond की cutting इस तरह की गई है क्या लिखा गया है क्या इस तरह की जाती है क्या इसका critical angle कितना बन जाता है 24 degree इतना चोटा गर्द है और इतना कम critical angle होने के कारण जब भी light उसकी cutting इस तरह की हुई है कि light जब भी उस पे गिरेगी उसका angle of incidence 24 degree से क्या रहेगा बढ़ा ही होगा जिसके कारण light अंदर ही trap हो जाती है चमकता है इसलिए दिखते है कि अंडर अंडर या थाउजंड ओफ लाइट में से कोई पांचे लाइट ऐसी होंगी जो कभी ना कभी क्या होगा इस 24 degree celsius के एंगल से चोटे एंगल पर रिच जाए जिसके कारण वो light कहा आ जाएगी बहार निकल जाएगी तो सारी बहार नि जाती है जिसके सारी तरफ से लाइट निकलती है जब उसमें कई से लाइट दृघा निकल हो निकल हुघ रहे rates ए तो ये ऐ है कर सारी बहार कि निकल पाया कि उसका अधरिए ज्यु इंसिदेंस जो है डाइमिंड के ऊपर जब बाहर निकलना है उसने वो क्रिटिकल एंगल से छोटा हो जाएगा इसके करण कुछ लाइट बाहर निकल जाएंगी जो क्या शो करती है में स्पार्कलिंग अफेक्ट ऑस दैंड नेक्स्ट है पोरोप्रिजम यह जो पोरोप्रिज कीबी क Giving अइसे करके यहां से वो देखते हैं पानी के अंतर होती है यह जिसको आप यहां पे इस PRISM में इस और यह तो इसका मितलब को है यहां पे इस PRISM में इस राइग इंगल इसोसलेस PRISM अब ऐसे प्रिजम रखने से आप नाइंटी डिग्री से इस प्रिजम की एखासियत कि आप लाइट को कितने डिग्री से डिविएट कर दोगे नाइंटी डिग्री से अब होता गया देको जाल से समझना इस चीज़ को यहीं दुबारा से आते हैं सम्मरीन वाले में इसमें हैं जो बाहर से लाइट आरे किसी चीज़ को यहां टकर आ जाएगी मेरी होगा तक तो पहुंचे एगी नहीं अगर में इसके अंधर हो सम्मर्य है तो इस लाइट को आप कितने डिग्री से डिविएट करना चाहते हैं न 90 तो आप यहां पर इन प्रिजम को रख देता वाई से इस प्रिजम का काप कहा कि यह लाइट को 90 डिगरी से क्या कर देते हैं कैसे करते हैं उसके लिए देखो यह भी अप्रोब्लम और ऑपनुलर आएक जहां से समधने चीज को परिटी कुलर आ रही है जब इस फेस के पर प्रपेंडी कुलर इंसिटेंट रुए न तो जब परपेंडी कुलर इंसिडेंट होगी तो क्या रिफ्रेक्शन होगी नहीं होगी वह सीधा चलेगी इस फेस प कि यह वाली लाइट जोसी कि आ रही है यह के प्रपेंडिकुलर और यह जुमक्न मेंने यह वाली लाइन इसके पर पेंडिकूलर थी इन दोनों के बीच का एंगल 45 है तो इन दोनों के बीच का एंगल भी कितना होगा तो ऐसे एंगल निकालना है बाद से कब लगी यह चीज़ जो उपार एंगल होगा वहीं इधर एंगल बचा अब मुझे यह बताओ प्रिजम का जो क्रिटीकल एंगल जाओ कितना खुट ग्रत फॉर्टिटो यहां पर यह कितना पुर्टन एंगल पें Seven Clothes हो औरrah और इंपिवैंगों के लॉट फोलो होंगे तो एंगल ऑफ इंसिदेंस इस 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 तरह रख दोगे इसी को इस तरह रख दिया और लाइट इधर से आ रही है कि असरे हैं पो बॉलोगे कि तो अगर वान इटी से डियाट लाइटी डिकरी तो आप इन को यूज कर सके अब आप बोलोगे कि सर अगर 180 से deviate back करना है तो why not we simply use the plane mirror in front of the race वो भी तो 180 से वापिस करतेगी तो difference वही है मैंने बोला था mirror जो है वो भी 0.1% light को क्या कर लेती है absorb कर लेती है पर यहाँ पर कौन सा फिनॉमिना चल रहा है TIR में 0.1% की light जो है वो बाहर नहीं जाएगी सारी की सारी light क्या आजाएगी अंदर आजाएगी तो 180 की deviation के लिए इसे use करते है और अगर आप अपनी light अपनी race को invert करना चाहते हो या अपनी image को उल्टी करना चाहते हो तो आप इस configuration को use करते हो तो यह तीनों configurations बना के रखना कोई यह बहुत बार आती है exams में तीनों को बना रही है पता लगे है ने इंटरफेस पे एंगल कितने का बनता है 45 के जाके incident होता है critical angle 42 degree है तो वो क्या कर देगा उसको TIR कर देगा तो यह चीज़ नेक्स एक्सांपल और शुड बेल्यू ओफ थीटा तो देखो पहले diagram बनाते हैं अगर यह 90 यह बच्चो साहिर वाला थीटा है तो यह कितरा होगा 90 माइनस थीटा angle some property लगा दी ना इसको x माल लेना x प्लस 90 प्लस थीटा is equal to 180 वहां से x कितना आगया 90 माइनस थीटा अब यह लाइट यहां से तो बिल्कुल सीदा चले जाएगी ऐसे कुकि परपेंडिकूलर आ रहे हैं यहां पे बनेगा इसका मतलब क्या है कि इस 90 माइनस थीटा is equal to what critical angle जब लाइट का अब यहां से यह भी आ गया कि साइन 90 आप ऐसे भी कर सकते हो अगर एक क्वेशन आया तो यू केन आलसो दूए लाइक इस 90 माइनस थीटा शुट भी ग्रेटर दन और इक्वर तो यहां पे 90 माइनस थीटा इस और एक्वाल डूर तो साइन आइस जो वेड़ाँ साइनी साइन एलिया आपड़ाँ साइन 90 माइनस थिटा इस वाट कॉस्थ तो कॉस्थ फिटा शुगई एक्वाइज डूर इपड़ाइस इसके कवण होगा बखलो mu medium is equal to 1 by sin ic बहार तो यह रही है ला और medium को होने है अपना prism या glass तो यहां के आ जाएगा 1 by mu ठीक है तो यहां पे cos theta is greater than or equal to 1 by mu cos theta is greater than or equal to 1 by mu की जगह क्या आगए 3 by 2 या दिया है न रिफ्रेक्टिव index n लिख दिया है cos theta is greater than or equal to 2 by 3 cos theta is greater than or equal to cos inverse 2 by 3 तो यहां पे हम equality लेके question कर दें है अगर equal to हुआ जी कर दें है और greater than हुआ जी तो अगर question में आता है what is the minimum value minimum value में equal to कर दो maximum value के लिए greater than का साइं जी के लिए so one of the most favorite question of CBS आपके पास प्रीजम ठीक है प्रीजम के ऊपर तीन कलर की लाइडार blue green red हमने यह भी बोला था refractive index wavelength के साथ क्या हो जाता है change हो जाता है जिसकी wavelength जादा उसकी refractive index कम तो यहां पे red, blue और green के लिए इसकी जो refractive index होगी वो लग लग हो जाएगी और given है कि refractive index of material of prism for the red, green and blue wavelength is this, this and this तो जहां रखना प्रीजम तो वही है पर light की wavelength बदल गी तो प्रीजम ने अपना refractive index भी क्या कर दिया और आप से पूछा है कि out of the three which color ray will emerge out of face AC तो इन में से तीनों में से कौन सी देज यहां से बाहर आ जाएगी और फिर बोला है justify your answer फिर बोला ट्रेस भी करो उनका पास पहले इतना जड़ते हैं फिर second pass करेंगे तो अब देखो ध्यान से यहां पे light यह एंगल जितना होगा पैसलों यह 90 यह 45 है तो यह भी कितना होगा 45 तो आपको यह पता लग गया कि यह एंगल है 45 तो जब यह light आई यहां टक्राएगी तीनों लाइट जब आके टक्राएगी तो यहां पे जो एंगल होगा हो किते होगा 45 तो अगर आप चाहते हो कि light बाहर ना निकले टी आई आई आर हो ठीक है फॉर टी आई आई आर यूर इंसिदेंट एंगल शुट भी बेटर दें क्रिटिकल एंगल बेटर देन और 45 एपि फिर तीनों हमने कहा रखे दोनों तरफ साइन ले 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 लेते हैं को कि साइन फिर टीकल एंगल की value निकल जाती है साइन 45 इस वाट? 1 by root. और होगा है नाई नाद है? यह जो बीच की इनिक्वैलिटी है वो चेंज होगी क्या रैसी प्रोकल करने के बाद बीच की इनिक्वैलिटी चेंज होगी या नहीं होगी होगी एक्जाम्पल जित बता देते हैं 1 by 2 is greater than 1 by 3 1 by 2 is 0.5 1 by 3 is 0.33 अगर मैं रैसी प्रोकल कर दो 2 और 3 तो चेंज होगी यह देख लो हाल लीनियर इनिक्वैलिटी वास तो निकल गी रही चल थी बोल रही तो इनिक्वैलिटी चेंज होगी अगर आप रैसी प्रोकल कर रहे हो तो इनिक्वैलिटी चेंज होगी इसके लिए यहां पर रैड वाली है उसके लिए कितना है रैड के लिए 1.39 तो रैड के लिए कितना है 1.44 और उसके बाद ब्ल्यू के लिए कितना है 1.47 तो मुझे बताओ ती आइयर किस में होगा ती आइयर ग्रीन में हो जाएगा क्योंकि उसकी म्यू की वैल्यू 1.41 से बढ़ी है और ब्ल्यू में हो जाएगा पर रैड में ती आइयर नहीं होगा तो अब आप देखो यहां से, पाथ प्रेस करेंगे आप इसके, तो पहले ब्लू की बात करें, यहां आएगा, 45 पे, 45 पे इंसिडेंट हुई है, तो 45 पे क्या हो जाएगी, रिफ्रेक्टि तो ऐसे चले जाएगी, इस पेस में तो पर्पेंडीकूलर जाके गिर रही है, यहा से क्या आगई, ऐसे 90 पे नीचे डिवेट हो रही है, रेट की बात करें, तो रेट टिया यार नहीं होगा, रेट का इंसिडेंट एंगल 45 है, रेट बाहर जाएगी, डेंसर से रेडर जा रही है, तो बेंड अवे फ्रॉम दा नॉर्मल या बेंड तो वार्ज दा नॉर्मल तो आप आर निकाल दोगे यहां से, वाहां पूट कर दोगे, तो ऐसे प्वेशन हो जाएंगे, आपकी कौन सी लाइट बाहर निकलेगी और कौन सी नहीं निकलेगी, उसके बाद कहते है, वाह बिल दा सिचुएशन चेंज इफ इस रेज वर इंसिडेंट नॉर्मली ओन फ 60 का हो गया, तो जो वहां क्वेशन 45 डिगरी से किया, आप कितने से करेंगे, 60 डिगरी से, तो अब यह आप पे छोड़ रहा हूं, 60 डिगरी वाला कुद करना, एक्विलेटरल ट्रेंगल का, कोई डाउट हुआ तो मैं इसे पूछ रहा है, क्लियर इंपॉर्टेंट है यह गाया है उदे टिगरी वाला का, क्वेशन 45 डिगरी वाला क्वेशन Jenग यह जा जिए